Hello guys, happy new year. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हाँ फ्रेंड्स, मुझे बड़ा अफसोस है कि मैं फ़र्स्ट जनवरी को कोई वीडियो नहीं अपलोड कर पाई, क्योंकि मैं बिज़ी थी थोड़ा काम में, इस कारण से मैंने वीडियो नहीं अपलोड कर पाई। और ये फ्रेंड्स है यानी इकतीस दिसंबर का, लास्ट दिसंबर का ये हमारी वीडियो है। तो वीडियो तो हमारे पास था, पर मैंने अपलोड नहीं किया था क्योंकि मुझे समय नहीं मिल पाया था अपलोड करने के लिए, इसलिए वेरी वेरी सॉरी। और हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे दिल से, यानी मेरे दिल से आप सभी को नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हैप्पी न्यू ईयर मेरे पूरे परिवार की तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। आप सब खुश रहो और आप सबके लिए ये जो 2020 वाला वर्ष है बहुत ज़्यादा खुशी लेकर आए और आप सब खूब खुश रहो और मैं भी खुश रहूँ। और हाँ फ्रेंड्स, मैं बनाने जा रही हूँ मिर्ची का अचार। तो यहाँ मैंने मिर्ची काट ली, आप सबको दिखा रहे थे, बीच में मैंने इसे फाड़ लिया है और इसमें भर देंगे चोखा चोखा वाला आलू। और ऐसे मिर्ची तो बहुत ही तीखी थी, लेकिन इसमें जब तीखी वाली, थोड़ी सी तीखी वाली इसमें भरेंगे आलू तो बहुत अच्छी बन जाएगी। और यहाँ देखो हँसी मजाक चल रहा था, शोभित बैठे कुछ खा रहे थे तो मैं वही हंस रही थी। वैसे आप सबको ऐसी वीडियो अच्छी लगती है जिसमें मैं हंसती रहती हूँ तो आप सबको अच्छी लगती है, आप सब यही कहते हो। और हाँ फ्रेंड्स, मैं भूली नहीं हूँ बिल्कुल, आप सबके रिक्वेस्ट का वीडियो मैं ज़रूर लेकर आऊँगी, लेकिन क्या करूँ ऐसी ही प्रॉब्लम आ जाते हैं, मैं वीडियो नहीं शूट कर पाती हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, आप सभी से प्रार्थना है, प्लीज़ हमारी मदद कीजिए और मेरा सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिए फ्रेंड्स, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना। और यहाँ देखिए मैंने मिर्ची में डाल दी है आलू, और आलू का बैटर जो मैंने बनाया था इसका मिक्सेज मैंने आप सबको नहीं दिखाया। जब मैंने आलू का बैटर तैयार किए थे तो आप सबको बिल्कुल नहीं दिखाए थे। बस मैंने कहा चलो आप सबको आता है तो फिर बना लेते हैं। तो बस आलू में क्या डाले थे मुझे याद आ रहा है, हाँ इसमें थोड़ी सी नमक डाले थे, जीरा पाउडर डाले थे, हल्की सी काली मिर्च डाले थे और बुक्का पाउडर डाले थे, नमक डाले थे बस। और मैंने इसको मिक्स कर ली थी आलू को, बस ऐसे ही बना लिए थे और कुछ वगैरह इसमें नहीं डालेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, I am sorry अगर कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ़ करने कर देना बोलने में, क्योंकि मुझे थोड़ी थोड़ी गलती हो जाती मुझसे। और यहाँ देखिए हमारे हस्बैंड खड़े हैं तो पकौड़ा निकाल रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग भी आ जाइए, पकौड़ा खा लीजिए। वो मेरे लिए रख रहे थे एक पकौड़ा, तो मैं कह रही थी नहीं लेकर जाओ, फिर उन्होंने मेरे लिए एक रख दिया। और मैं बना रही हूँ गोभी की पकौड़ा और मिर्ची का पकौड़ा, और बस बना रहे थे ब्रेड पकौड़ा बना रहे थे, यही सब बना रहे थे। और हाँ फ्रेंड्स, आप अगर मुझे पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है, मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटे को प्रेस कर देना और अपने फैमिली दोस्तों में शेयर भी कर देना और मेरे वीडियो को पूरा वॉच करना, प्लीज़ फ्रेंड्स पूरा वॉच करना, मेरी मदद कीजिए क्योंकि जब यूट्यूबर हैं ही तो प्लीज़ मदद कीजिए कि व्यूज़ भी ज़्यादा आने लगे, व्यूज़ तो बहुत कम आते हैं। और चलिए देख, देखिए कैसे हम इसे बनाते हैं। तो हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पकौड़ा हमारा बन चुका है, यानी ब्रेड पकौड़ा और मिर्ची का पकौड़ा और बन गया है गोभी का पकौड़ा। तो पकौड़ा अब रेडी हो चुका है, तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए। और फ्रेंड्स, मैंने इसकी रेसिपी नहीं डाली है क्योंकि इसके पहले मैंने वीडियो में शेयर कर दिया था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप सबको देखना होगा तो प्लीज़ देख लेना। और हाँ फ्रेंड्स,
तो हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हाँ फ्रेंड्स, मैंने आप सबसे गुड मॉर्निंग नहीं बोला था और पकौड़ा वकौड़ा तो बन गया है, खा भी लिए। और देखो शिवा अपने नए साल की तैयारियाँ में जुटे हैं क्योंकि इनको ग्रीटिंग देना ये अभी तक के। इधर देखो, इधर शिवा, इधर देखो, एक ग्रीटिंग दिखा रहे हैं, खुद नहीं ताकेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, आज जो ने क्या है, आज नेक्स्ट दिन है जो 2020 का है, नेक्स्ट वाला दिन है और कल हो जाएगा 2021। तो आप सभी को 2021 की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग भी खुश रहना, भगवान से दुआ करते हैं कि हम भी खुश रहें। जो हमारा आने वाला नेक्स्ट साल है 2021 का, वो सबसे अच्छा रहे, सबसे बेहतर रहे और ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए आप सभी की ज़िंदगी में और हमारी ज़िंदगी में भी हम लोग भी खुश रहें। और हाँ फ्रेंड्स, मैंने काम वगैरह सब कुछ कर लिए है, खाना तो अभी तक नहीं बना है और समय हो रहे हैं बारह बज के बीस मिनट। आप सब भी देख लो, बारह बीस हो रहे हैं, कैसे दिखाएं आप सबको नहीं दिख रहा है।
अब बाद में दिखा देंगे आप सबको। बारह बीस हो रहे हैं। जब तक हम दिखाएँगे तब तक तीस हो जाएँगे। <laughs> दो चार मिनट तो लग ही जाएगा, यानी दस मिनट लग ही जाएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आज तो धूप बहुत अच्छी है, खिली खिली धूप निकली है। आप सबके यहाँ कैसा मौसम है ज़रूर बताना। और हाँ मैं सोच रही थी कि जो फेस कवर वाला वीडियो मैं डाल दूँ, लेकिन हाँ फ्रेंड्स नहीं डाल पाऊँगी क्योंकि जो हमारा मोबाइल होता है नहीं खड़ा हो पाता है बार बार गिर जाता है। जुगाड़ तो मैं लगाती हूँ पर जुगाड़ नहीं लग रहा है। तो आप लोग थोड़ा सा सब्र कीजिए और हम ज़रूर वीडियो लेकर आएँगे। और मैंने अमेज़न से यानी आर्डर भी कर ली है ट्राईपोड का, और ट्राईपोड हमारा आ भी जाएगा, लेकिन कब आएगा ये तो पता नहीं। उन्होंने उस पर यानी अमेज़न पे तो लिख के आया कि मुझे तेईस जनवरी को मिलेगा। काफ़ी लंबा समय उन्होंने ले लिया है अमेज़न वालों ने, लेकिन हाँ हो सकता है कि मुझे जल्दी मिल जाए, क्योंकि मैंने कई ऐसे सामान भी मंगाए हैं और उन्होंने समय तो बहुत ज़्यादा दिया था पर जल्दी मिल जाता है। और हाँ फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो ज़रूर बताना। खूब खुश रहना, मस्त रहना और शिवा की तरह ग्रीटिंग खूब अच्छे से लिखना। <laughs> देखो शिवा लिख रहे हैं यहाँ, यहाँ शिवा ग्रीटिंग बना रहे हैं और हम सारे लोग रजाई में हैं क्योंकि बहुत ठंडी लग रही है। तो मैंने सोचा चलो रजाई में चलते हैं, बाहर जाते धूप पे, धूप सेकने जाते यानी छत पे, तो बस यहाँ कोई नहीं था तो मैंने कहा चलो कोई बुलाएगा तो यहीं बैठते हैं। तो चलते हैं, देखते हैं और क्या-क्या काम होगा वो आप सबके साथ ज़रूर शेयर करेंगे।
तो हाँ फ्रेंड्स, अब हम जा रहे हैं, इस समय घूमने जा रहे थे यानी मंदिर जा रहे थे, तो बस वहाँ की थोड़ी सी क्लिप मैंने ले ली है और बस दोनों लोग ही जा रहे थे, हम हमारे पतिदेव दोनों लोग जा रहे थे और बच्चे तो घर पे थे। तो आप लोग भी देख लो और इसके बाद में आप सभी को बड़े वाले भगवान जी का दर्शन कराएँगे, सबसे बड़े वाले भगवान जी। मुझे तो बहुत बड़े वाले भगवान जी लगते हैं। चलो आप लोग भी देख करके बताओ बड़े वाले भगवान जी हैं कि नहीं। तो चलिए देखते हैं, फिर मंदिर पहुँच करके आप सबको दिखाते हैं। तो हाँ फ्रेंड्स, ये हमारे सबसे बड़े वाले भगवान जी हैं और हम फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो आप सब लोग भी भगवान जी को प्रणाम कर लीजिए और तब तक के लिए हम आप सबसे चाहते हैं इजाज़त। बाय बाय, बाय बाय, जय श्री राम।